हे वेलकम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए कंपैरिजन लेके आए हैं भारत में मिलने वाली दो ज़बरदस्त शानदार सीएनजी कार्स के बीच में। पहली हमारी मारुति सुजुकी celerio cng और दूसरी है tata tiago cng। इन दोनों ही गाड़ियों के हम सीएनजी वेरिएंट्स को करेंगे कंपेयर और फाइंड आउट करेंगे कौन सी गाड़ी देती है ज़्यादा बेहतर डील आज की डेट में। तो सबसे पहले दोस्तों हम मॉडल के साथ शुरुआत करेंगे। तो देखिए सेलेरियो में कुल एक मॉडल आता है जिसका नाम वी एक्स आई है और इसकी ऑन रोड कीमत तकरीबन सात लाख अंठावन हज़ार रुपये तक चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ अगर हम टाटा टियागो को देखेंगे तो इसमें नाइन मॉडल्स आते हैं जिसकी ऑन रोड कीमत तकरीबन सात लाख नब्बे हज़ार से टॉप मॉडल नौ लाख अस्सी हज़ार तक जाती है। खैर आज की वीडियो हम जिस मॉडल को कंपेयर करेंगे वो है एग्जिट प्लस मॉडल, जो कि सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मॉडल है यहाँ पर टियागो का सीएनजी में, जिसमें देखने को मिलता है आपको यहाँ पर इसकी जो प्राइस है वो नौ लाख पाँच हज़ार रुपये है। तो चलिए मैं यहाँ दोनों का आपको अप्रॉक्स प्राइसिंग बता दिया हूँ। अब जानते हैं कौन सी गाड़ी देती है ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी डील और क्या है बेहतर। सबसे पहले मैं प्लेटफॉर्म्स की बात करूंगा तो सेलेरियो को बनाया गया है मारुति सुजुकी हार्टेक प्लेटफॉर्म पर, वहीं टाटा टियागो को बनाया गया है टाटा टियागो एक्स प्लेटफॉर्म पर। यहाँ पर दोस्तों अगर हम लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई की बात करें तो देखिए लंबाई वाइज जो टाटा टियागो है वो सत्तर एम एम ज़्यादा लंबी है, चौड़ाई वाइज टियागो दो एम एम ज़्यादा चौड़ी है, लेकिन ऊंचाई की बात करूंगा तो देखिए यहाँ पर बीस एम एम ज़्यादा ऊंची है सेलेरियो। किस गाड़ी में आपको ज़्यादा स्पेस देखने को मिलता है तो वो है टाटा टियागो। हालांकि इस डिफरेंस बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन थोड़े से डिफरेंसेस के साथ यहाँ पर टियागो थोड़ी सी आपको ज़्यादा स्पेस देती है। बूट स्पेस आपको सेलेरियो में सीएनजी लग जाने के बाद बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, जबकि टियागो में आपको ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है, जिस वजह से आपका ये जो टंकी है कुछ इस प्रकार से लगा रहता है और ऊपर का पूरा बूट स्पेस आप एक्सेस कर सकते हैं। तो सीएनजी गाड़ी में बूट स्पेस का मजा आपको टियागो दे देगा। बाकी ग्राउंड क्लियरेंस दोनों ही गाड़ियों में 170 एम एम का देखने को मिल जाता है, जो कि पर्याप्त है भारतीय सड़कों के अनुसार। इंजन्स की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको सेलेरियो में देखने को मिलता है वन थाउजेंड सीसी का के टेन सी इंजन, जो कि 55 बी एच पी तक का पावर और 82 एन एम तक का टॉर्क प्रोड्यूस कर सकती है। यह गाड़ी सिर्फ मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आती है, तीन सिलेंडर का इस पर इंजन आ जाता है। तो यहाँ बात करते हैं अगर हम टाटा टियागो की, तो टाटा टियागो में काफ़ी तगड़ा इंजन देखने को मिलता है, जो कि बारह सौ सीसी का रेवेट्रॉन इंजन है। यहाँ पर ये जो इंजन है वो 72 बी एच पी तक का पावर और 95 एन एम तक का टॉर्क प्रोड्यूस कर सकती है। तो आप देख पा रहे हो सेलेरियो से थोड़ा सा ज़्यादा तगड़ा इंजन देखने को मिलता है। प्लस इंडिया की पहली ये ऐसी गाड़ी है जिसके अंदर आपको मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ साथ ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। मतलब कि आप चाहेंगे तो बिना गियर वाली भी इस गाड़ी को ले सकते हैं। तो ऑटोमेटिक में सीएनजी का मज़ा ये इंडिया की इकलौती ऐसी गाड़ी है जो आपको टियागो दे पाएगी। बाकी थ्री सिलेंडर टेक्नोलॉजी इसमें भी नज़र आता है। अगर हम बात करते हैं इंजन के टेक्नोलॉजी वाइज, तो देखिए टेक्नोलॉजी वाइज बात करूंगा तो यहाँ पर टियागो में इनोवेशन देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसमें आपको सीएनजी में ऑटोमेटिक आ रहा है। बाकी इस मॉडल में नहीं मिलेगा, आप जब थोड़े ऊपर के मॉडल में जाओगे तो सीएनजी में ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है। करंट टाइम में बात करें तो इसमें मैनुअल ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है।
माइलेज की बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी बड़ा डिफरेंस है, जहाँ पर सिलेरियो आपको 34 किलोमीटर का शानदार माइलेज निकालती है। मतलब कि भाई मैं कह लूँ ना, अगर आपके पास स्प्लेंडर गाड़ी हो तो आप अगर स्प्लेंडर चलाओ सिलेरियो चलाओ, ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं नज़र आएगा, मतलब माइलेज मशीन है ये। टियागो की बात करूँ तो काफ़ी अच्छी माइलेज इसकी भी है, 28 किलोमीटर प्रति किलो का। तो देखिए यहाँ पे माइलेज वाइज डेफिनेटली बहुत बड़ा डिफरेंस है 6 किलोमीटर का दोनों ही गाड़ियों में। तो यहाँ पे विनर हम कह सकते हैं माइलेज के सेगमेंट में, यहाँ पे हम सिलेरियो को परफेक्ट विन मार सकते हैं क्योंकि माइलेज ज़बरदस्त देती है। लेकिन अगर हम सेफ्टी की बात करेंगे तो देखिए एक तरफ जहाँ सिलेरियो है, जहाँ तक अभी तक इसकी कोई सेफ्टी टेस्ट हुई ही नहीं है, वहीं दूसरी तरफ आपको टाटा टियागो एक ऐसी गाड़ी मिलती है जो कि इंडिया की सेफेस्ट हैचबैक कार है। जी हाँ दोस्तों, 4 स्टार की सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है और ये पूरा भरोसा देती है कि भाई तू चला हाईवे पर, जो होगा तेरा भाई देख लेगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात करें तो आपको सिलेरियो में नजर आता है 7 इंच का touch screen system, Android Apple navigation, 4 speaker आ जाते हैं। वही बात करूँ टाटा टियागो में तो इसमें भी आता है आपको 7 इंच का touch screen system, Android Apple navigation, rear parking camera, इसमें 8 स्पीकर नजर आते हैं। इंटीरियर क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे दोनों में काफ़ी अच्छे प्लास्टिक्स का इस्तेमाल किया जाता है। इंटीरियर डिज़ाइन की बात करूँ तो ये मैंने आपके सामने दोनों का डिज़ाइन रख दिया डिस्प्ले पर। किस गाड़ी का डिज़ाइन आपको पसंद आ रहा है कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। बाकी अगर हम कुछ फीचर्स की बात करें तो देखिए फीचर बहुत हाईटेक नहीं है, लेकिन जो बेसिक फीचर है वो मैं आपको बताते चलूँगा। देखिए पावर विंडो दोनों में नज़र आता है, लेकिन सिलेरियो में आपको फ्रंट में सिर्फ पावर विंडो आता है, जबकि आपको यहाँ पर जो हमारा टियागो इसमें फ्रंट एंड रियर दोनों में आता है। बाकी एसी हीटर, एबीएस, सीबीडी, दो एयरबैग, स्पीड सेंसिंग लॉक दोनों ही गाड़ियों में नज़र आता है। एक एक्स्ट्रा फीचर बताना चाहूँगा आपको, टियागो में कूल ग्लव बॉक्स देखने को मिलता है, मतलब आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह इसके अंदर रख सकते हो। एक प्रकार से कह लो छोटा सा फ्रिज देखने को मिलता है आपको टाटा टियागो में, और इस सिलेरियो में नहीं आता है। अब बात करते हैं अपने कंक्लूजन पे कौन सी गाड़ी है बेहतर। तो देखिए अगर आपकी ज़रूरत माइलेज है और आप बजट आपका बहुत टाइट है, 7.5 लाख रुपए तक ही बजट जाता है, तो आपके लिए वहाँ पर सिलेरियो बहुत अच्छी डील हो सकती है। लेकिन अगर आपको सेफ्टी भी चाहिए, बूट स्पेस भी चाहिए और माइलेज भी चाहिए, इन तीनों का मज़ा एक साथ चाहिए तो टियागो एक बहुत अच्छी डील हो सकती है। देखिए सिलेरियो में आपको सेफ्टी की तो मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि अभी हुई नहीं है तो मैं क्या ही कहूँ, लेकिन बूट स्पेस नहीं मिलता है। जबकि टियागो आपको एक कंप्लीट कार की पैकेज मिलती है, लेकिन हालांकि ये आपको 1.5 लाख रुपये महंगी पड़ेगी, नौ लाख नौ लाख रुपये के बीच में आएगी ये मॉडल। लेकिन यहाँ पे मैं बात करूँ तो देखिए आपको यहाँ पे टियागो में सेफ्टी भी मिल जा रहा है, बूट स्पेस भी मिल जा रहा है और यहाँ पर आपको एक सीएनजी गाड़ी वाली माइलेज भी मिल जाएगी, प्लस थोड़े पैसे लगा लोगे तो ऑटोमेटिक मिल जाएगा। तो माइलेज मशीन मैं कह लूँ सिलेरियो, लेकिन सेफ्टी बूट स्पेस आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर टियागो के अंदर। यहाँ पे आपको कौन सी गाड़ी पसंद आई कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। Auto compare, thanks for watching.